नमस्कार दोस्तों मैं मैयूरी आज हम बात करेंगे ब्लैक वीट काले गीहूं के बारे में जो कि नॉर्मल गेहूं से काफी डिफरेंट वेराइटी होती है काला गीहूं जिसे दो हजार अठारा में नाभी इंस्टिटूट द्वारा लाया गया था साथ वर्षों की रिसर्च के बाद में काला गेहूं ब्ल्यूबेरी और जामून की कुटली से बना हुआ बीज होता है जिसके अंदर 0% शुगर होती है जिसके कारण ये आपके शुगर को कंट्रोल करता है फाइबर की मात्रा अधिक होने के कारण ये हमारे मोटापे को कंट्रोल करता है साथी साथ ये उच्चे केलेस्ट्रोल को बढ़ने से रोकता है साथी साथ अगर आपकी दिल की बिमारी है तो दिल की बिमारी में लगने वाले रोगों के खत्रे को भी ये कम करता है काला गेहुं कौंस्टिपेशन की प्रॉब्लम को दूर करता है अगर आप इसका नियमेट रूप से सेवन करते हैं तो यह आपके सरीर के लिए काफी लाबदायक रहता है काला गेहुं की खेटी की अगर हम बात करते हैं तो काला गेहुं 140 दिन की फसल होती है जिसके अंदर हमें 80-50 केजी बीच का रिक्वार्मेंट रहता है इसकी उटपादन की बात की जाए तो काला गेहुं में लगबग लगबग 22 स्कूिंटल से लेके 25 स्कूिंटल इसका उटपादन होता एक एकड़ में अगर आप काले गेहुं की खेती करना चाहते है और बीच पर्चिस करना चाहते है तो आप स्क्रीन पे दिये हुए नंबर पर मुझे कांटेक कर सकते है और वाट्चप कर सकते है वाट्चप के तुरू आप मुझे और प्लेस कर सकते है काला गे हूँ इसकी जो बीच की प्राइज है अभी मार्केट में उपलब्द है 35 रुपे पर केजी से लेकर सहाट रुपे पर केजी में उपलब्द है आप अगर ओर्डर करना चाहते हैं तो मुझे कॉंटेक कीजिए धन्यवाद दोस्तों